बालाजी महंदिपुर में बुलाएं तुम्हे बगतों हम यातरा वार्द बताएं तुम्हे बगतों तू करके ध्यान सुन रे बालाजी राम चल रे तू करके ध्यान सुन रे बालाजी राम चल रे पूची अनोखी शान है बाबा के धाम की जैगुबती प्रिलोक में बाबा के नाम की ऐसी मिसाल ना कोई तीनों जहान में जैसी बनाई बाबा ने नाजस्तान में दुनिया के कोने कोने से आते हैं भक्द जन रेती ये परवतों के बीच छिलता है जमन बाबा नाजी के गरबार में सारे समान है सब पे दया दिखाते ये करना निधान है घाटे में आके घाटे में रहता नहीं कोई तक दीर जाग जाती है पल में यहां सुई जो एक बार बाला जी के दाग आ गया वो राम भक्त बाला जी का प्यार पागया तू करके ध्यान सुन रे बाला जी राम चल रे तू करके ध्यान सुन रे बाला जी राम चल रे इस कश्ट हारी धाम की है यात्रा सुदूं करतब भी अपना मान के बता रहे हैं दोसा जिला में घाट महंदिपुर है एक नगर जहां लगा है बाला का दरबार ये अमर इस थान घाट महंदिपुर में है ये अदालत मिलता है यहां जाय पूरी होती है चाहत बाने कुई देशन से चौबस मील दूर है वड़कर के लाको सूरियों से इसका नूर दे इंडोन टेशन से भी बस रोज जाती है बाराज के बत को कौन बधर दिखाती है इंडोन है टेशन बढ़ोन दिल लिवार्द पे यहां से भक्त जाते है बाबा के धाम पे तू करके ध्यान सुन रे बाला जिदाम चल रे दिली में बसका अट्टा का लिखां के नाम से जाती है मैं हिंडीपुर के लिए गाड़ी यहां से ये मार्ग सुखम है जो सब को रास लाएंगे कुछ दियम बाला धाम के तुम्हे जो बताएंगे दो परवतों के बीच में इस थान ये सुन्दन बाला जि महावीर का बख्य यहां बंदिल बाबा के सिवा अन्य देव ताभी यहां है ऐसी विशाल जाके भला और कहां है यहां दीन देव है प्रधा में रूप में भगदों ये सब को पचाते दुखों की दूप से भगदों बाला जी के सब बेद राज और बोतवान तीनों ही बूद बेदों की था दिर बने हिकान तो करके ध्यान सुन रे बाला जी राम चल रे अब ध्यान से सुनो जी नियम वाला धाम के हम आपको बता रजी है तथ्य काम के जाने से चार दिवस पहले निम्न वस्तुएं लह सुन पे आज आदि सभी प्याग दीजें मदिराम मास त्याग देश दैव के ही ब्रमचार बन के बाला जी के बार आए कोई भी बाला बस्त्र न हो आपके जन पे चमडे की कोई बस्तु न रह पाए बदन पे मन में अपार शत्ता और श्वास अडल हो तन हो सुच्छ और आत्मा भिरिमल हो होठो पे नाम बाला जी का आठ या मगो तो बाबा की धया से फूट सारे काम भूम तू करके ध्यान सुन रे बाला जी राम चल रे तू करके ध्यान सुन रे बाला जी राम चल रे जिस रोज तुम्ही जाना हो बाबा के दार को चावल के संदि नारियल कपड़ा सवार लो घर में ही सवा दो रुपै को हाथ दीजिए घर बे घुमा के मन में ये संद्धल्प कीजिए बाबा मेरी इस कामना को पूर्ण कीजिए हम आ रहे हैं दर बे हमें शक्त दीजिए घर से निकल के पीछे मुढ के देखना नहीं अपनी पराए किसी से भी बोलना रहीं इस भादियात राशुरू हुई ये सच्चनों आगे भी कुछ बता रहे हैं ध्यार से सुनों भक्तों जो इस विधी से वामा को मनाएगा संकट कटेंगे फल में वो सुप शाते पाईगा तो करके ध्यान सुन रे बाला जिराम चल रे तो करके ध्यान सुन रे बाला जिराम चल रे जब घाटा मेहने पुर में पहुँच जाओगे भक्तों तन मन में इक नई उमंग पाओगे भक्तों फिर धर्म शाला मेत लहर की कीजिए विश्राम विश्राम के समय भी रहे याद वाला नाम विश्राम के पश्चात करना चाहिए सिनाम कपड़ी बदल के साथ सुच्छ कीजिए प्रगाम गुर्गान करते बाला जी के गार आये निजवस्तों की रक्षा सयम करनी चाहिए मंदिर की व्यवस्था की करो पाल नमन से बाबा के भक्त बनिये शर्था लगन से अग सवा दो रुपै भी मों साथ लीजिए चलते मुए बाला जी का घुर्गान कीजिए तू करके ध्यान सुन रे बाला जी राम चल रे तू करके ध्यान सुन रे बाला जी राम चल रे मंदिर की सामनी से आके लीजी दर्खास दर्खास सवा दो रुपै में भूती है प्रास अब जाए बाला जी के दर्शन के वासते बाबा जी खोल देंगे सफलता के रासते दर्वान में आगे फिर अपन मात हटेगी पंक्ती में खड़े होके नहीं पीछे देखी चलने होई जब आएगी बारी जो तुम्हारी तो सामनी होगी सभी बाला जी की प्यारी दर्खास लगानी होगी सर को छुका के पपड़ा मनारी इल शी बाला को चड़ा के अब हात जोड़ कर शी बाला के सामने अपनी सबस्ता बोलिये बाबा के सामने तू करके ध्यान सुन रे बाला जी राम चल रे तू करके ध्यान सुन रे बाला जी राम चल रे दरखास्त अपने परस साथ बार बार के बाबा को लगा दीजिये हनुमत पुकार के दो लट्टू मिलेंगे तिने बाला जी किजर से उनको अलग ही रखिये लगा फर के सर से धैरब जी को फिर अपनी दरखास्त दीजिए फिर प्रेत राज जी को भी प्राम कीजिए तीनों जग दरखास्त लगाने के बाद में जो शेश बचा डाल दीजिए पहार में वो लट्टू जो बाला जी किदर बार से पाए रोगी को खिला दीजिए जो साथ मिलाए ये रोगी किदर हात विसंपट मिताने को श्री बाला जी की करण में द्रिश्ट पानिको तू पर के ध्यान सुन रे बाला जी राम चल रे संकट हो अगर ज्यादा तो फिर अर्जी लगाओ बाला जी महावीर को निजगश्ट बता साय की आरती के बाद अर्जी लगेगी अर्जी सवा एक्यासी रुपैरी मिलेगी अर्जी में लट्टू उड़गव उबले हुए चावल मंदिर के बाहर ही तुम्हे सब जाएगे ये मिल बाला जी के घरवार से तो लट्टू मिलेंगे ले खर के ये प्रसाद को फिर आगे चरेंगे भैरवजी को इस मेसे तुम्हे भोग लगाना श्री प्रेत राज जी पे अर्शाद चड़ाना बाँगी को प्रेत राज के घरवार के पीछे पहाड में कशों के लिए डाल दीजिए तू करके ध्यान सुन रे बाला जी राम चल रे तू करके ध्यान सुन रे बाला जी राम चल रे प्रसाद जो बाला जी के दरबार से पिना वो दोनों लड़ रोगी को तुम दीजी खिला दरबार विबाला जी के अर्जी जो लग गई मानो तुम्हारी किस्मत अब से ही जग गई अर्जी जो एक बाल लग गई है तुम्हारी रक्षा करेंगे तीन साल तक गदाधारी फिर तीन साल बाद जो संकट कभी आए तो आके बहने पुर में फिर से अर्जी लगाए एक अर्जी काम करती है दो प्रश्ण वासते अर्जी लगाने वाले को बाबा हो बार दे चाहिए हो बूत बाद या कोई भी समस्या अर्जी से पून करते है बाबा सभी मनुशा तू करके ध्यान सुन रे बाला जिराम चल रे तू करके ध्यान सुन रे बाला जिराम चल रे जिस रोगी पे हो बूत पेत या कोई साया हाँ भंभरा अशस ने उसे रोगी बनाया अर्जी के बाद पेशी उसे लेनी चाहिए लट्टू पचास पैसे के बाहर से लाई लट्टू यार तीसे पहले ही जम कर दे दरबार में बाबा की रोगी को खड़ा कर दे बाबा के प्रतिश रत्व विश्वास अतल हो तो भक्त जनो आपकी आत्राय सफर हो बालाजी के फिर प्रेम से उतारवार दी भक्ती की शक्ती ही तो है डूबों को तार दी भक्ती के बल से बालाजी का नाम है अमर तो पर के ध्यान सुन रे बालाजी नाम चल रे पेशी के वो लड़्टू बटेंगे आरती है बाल रोगी को खिला कर सभी मिलकर करो करिया रोगी पिभूत प्रेत या साया कोई होगा खा देगी लड़्टू बोलने वो खुद भी लगेगा संगट अगर न बोल जो न पेश ही आए तो भैर बाबाजी को भी भूग लगाए धैरब जी के इस भूग में होते हैं गुलगुले ये बालाजी के मंदिर के सामने मिले धैरब को भूग लगाने के बाद ये करना दो गुलगुले प्रिसाद में रोगी को खिलाना बागी को रोगी परसे किस बार बार के गुत्तों को डाल देजे संगट उचार के तू करके ध्यान सुन रे बालाजी दाम चल रे तू करके ध्यान सुन रे बालाजी दाम चल रे धैरवजी के पश्चात पेत राज के संगट जाकर लगाओ भोग और सुनाओ अपना दुख श्री बेत राजी का भोग खीर लगाए बाकी जु बचे रोगे और अन्य भिठाए फिर पीछी बेत राज के जरवार के जाना दीवान सरकार को भी भोग लगाना साथ बता शेलाई चे लंब मिठाए जलते हुए उपले पे रखके कीजे दुखाई उसके दुए के घूनी रोगे को भी दीजी दो अगर बत्ती जला करके विन्त कीजी दीवान सरकार जी से प्राथना करो हम आपके शरर में है रोगे का तुख हरो तू करके ध्यान सुन रे बाला जिराम चल रे फिर भी न भूत बाधा बोले पेशिन आए रोगी को चौके क्रत्य आदे फिर भी सताए मा काली के दरबार में फिर जाना चाहिए सम्मुख महमाई के दिपसना न चाहिए काली का भोग पान अगर फास्त लोट अगर दो लंग दो पताशियों होता है जाए पन लगवाद भोग काल का मिल की फुजारी से विन्ती करू कर जोड़ के मा खरत धारी से फिर पान लट्टू देंगे आपको वो पुजारी रोगी को खिला दीजिए विपदा मिटे सारी मा काल के सम्मुख न विपदा रहने पाएगी रोते हूं को काल जिपल में हसाईगी तू करके ध्यान सुन रे बाला जिदाम चल रे मा काली का मंदिर उसी पहाड के उपर है नील वर्न रक्त जिवा हात में खपर इक हात में खडग केश है खुले हुए है दीत लाल जैसे अंकारे जले हुए शंकर भी इसके गोध से धर धर है कापती इसकी दया पानी को क्रिंग क्रिंग जापती फिर भूत पेत इसके सामने है चीज क्या ब्रम्भाजी मांगती सदा मा काल की दया विक्राल रूप होने पे भी मम तमई है करुणा की ऐसी मूर दिला तोजी कही है बगतों को अपनी छाती से बादू पिलाती दुष्टों का इहार से ही रख बहाती तो करके ध्यान सुन रे बाला जिराम चल रे तो करके ध्यान सुन रे बाला जिराम चल रे फिर भोग समाधी मले बाबा को लगाओं श्रधा के साथ जूब अगर बत्ति जलाओं सुख राम जले बीका भोग लगता है यहां बाबा के भक्त पे नहीं संपट कभी रहां फिर फील पेशी आये तो घबराई ये नहीं निजध्यान बाला जी से तुम हटाई ये नहीं तब भोग भंगी बाड़ी को लगादा जरूरी बरसों की सब मुरादे भी हो जाएंगी पूरी जाते हुए दरबार विश्री पीत राज के ये जगह सीडियों के पास हुल्टे हाथ पे फोरी मिठाई लोंब इलाई ची बताशे साथ जलते हुए उपले के रखके जोड लीजे हां तू करके ध्यान सुन रे बाला जी राम चल रे बाला जी महनिपुर में बुलाएं तुम्हे बगतों हम यात्रा का बार्द बताएं तुम्हे बगतों तू करके ध्यान सुन रे बाला जी राम चल रे इसका धुआ मरीज को भिले न चाहिए वश्चात इसके ना किसी को छून चाहिए जाहर के धर्म शाना में सनान कीजिए कपड़े बदल के बाला जी का धान कीजिए धिर बांबा के धर बार में आना है दुबारा बाला जी कान गाई ये मुचा सजकाना धिर कीजी पीपल के व्रिक्ष की भी बंदना संपड को टाल देगी कीजी ये का प्राथना इक कान लोटा जल की लाइची और पताशी पीपल के व्रिक्ष पे ये भोग आप चढ़ा दें भोडा सजर बचा के वो रोगी को पिलाएं बाबा अनाम लेके सभी शीष जुटाएं तो करके ध्यान सुन रे बाला जिराम चल रे संगट अगर सुबा से फिर भी बोलता नहीं रोगी के मुक से भेद अपना पोलता नहीं तो मंत्र जाक कीजिए विश्वास पूर वक्ल मन में हुशत था आखों में बाला जिकी जलत ओं तंद्र मंत्र त्रीरा पटुक भेरवाए नमा ओं फिंग काले काई नमा ओं भेरवाए नमा ओं देट राजाए नमा धर राजाए नमा ओं धींग हनु मंते नमा रामाए नमा ओं दुर गाए नमा पटुक भेरवाए नमा ये मंत्र जाप कीजिए सब त्राग करके भेर ये मंत्र जाप करने के विधी भी जान लो बाबा की किरन पाने का संतर पतान लो तू करके ध्यान सुन रे बाला जिदाम चल रे कुशिया हून से बनियासन पे बैठिये फिर सामने शुदघी का देप जलाए बाला जिदुर्गा काल के मूरत हो सामने गंगा जी का जल रखना एक तामर पात्र में एक खाल शुद्र पात्र भी रखियेगा सामने संकल्प कीजिएगा जल लेके हाथ में फिर माल के बनकों पे मंत्र जाप कीजिए इस वक्त ना किसी से बार कालाप कीजिए एक माला पूरी होने पे तुम ध्यान दो जरा जल खोडा उस खाले बात्र में दो तुम गिरा माला ये मंत्र जाप की जब सात हो जाए मंत्र तो वो जल की आप अरोगी को पिलाई तो करके ध्यान सुन रे बाला जी राम चल रे फिर पढ़ेगा शद्धा से हनुमान चानिसा श्री बाला जी मिटाएंगे दुख और कलेशा ये जाप 11 21 या 41 जिद करो कोई भिवादा आये तुम पनिक नहीं डरो जब जाप पून हो वे तो फिर हवन कराओ ब्रांगर को दे कि दक्षिर आशीश ही पाओ आशीश में वो बल के मित्व को भिटाल दे आशीश जूप ती गुई नईया समान दे फिर गीता का पाठ भिरोगी को सुनाओ बाला जी गुल गान पूरी शत्रा से गाओ सुमिरन से बाबा करुन की परसात करेंगे पल भर में बाबा सारे बुश की लात भरेंगे तू करके ध्यान सुन रे बाला जी गाम चल रे रोगी को भूत प्रेत से जब मुक्ति जाए मिल बाला जी के प्रताप से संकट भिजाए कर परहेज से कुछ और दिवस रहना चाहिए दरबार में इन बंधनों को सहना चाहिए कम से कम ग्यारहद ने नियम चलेगा घीय के लिका अखंड दीप जलेगा रोगी को इन दिनों धरा पे सोना चाहिए ब्रहचर के पालन का निश्य होना चाहिए मिरची खटाए देल का प्रयोग ना करे सत्य बोले जूट की संदत से भी डरे बालाजी के दर्वार से भभूती लीजिए रोगी को खाने पेल में मिला के दीजिए तू करके ध्यान सुन रे बालाजी राम चल रे संदत कटे ये बाबाजी से प्राथ ना करो बजरंगी के चरणों में अपना शीश तुम धरो फिर केजिए विने की बाबा रक्षा केजिए बाबा हमें एक शक्ति शाली दूत देजिए इस दूत को बुलाओ शनी सो मुवार को आपत्ति में कभी भी दूत को पुकार लो बाबा जी का ये भूत सदा रक्षा करेगा बाबा के भक्त के सदा संकट को भरेगा जो इतने वे भी रोगी पे पेशी नहीं आती संकट न बोलता हो ना बेमारी ही जाती दर्वार में ही रोगी बूने लगे जबनी तो जान दीजे के रोगी होने लगाती तो करके ध्यान सुन रे बाला जिदाम चल रे जिस पर हो भूत पेत अत्वा उपरी हवा उपर का ये विधान कसी के लिए कहा लेकिन नियम के बाल न सब के ही लिए है वहां के व्यवस्था अरूने नागती है जो मुख्य मुख्य नियम है उनको बताते हैं घर बेटे ही बाला जिकी छाकी दिखाते हैं मंदिर के व्यवस्था में दीजिए सभिस हैयो अब शब्त का किसी के लिए भी न हो पयो दोनों समय की आरती में खड़े हो ये बुर्गान बरते जाए जे मुख्य से बोले बाबा की कांख से निकलती है जो जल की धा लेकर के उसके छीते जिन्दगी बुलो समा तू करके ध्यान सुन रे बाला जी राम चल रे अपना प्रसाज पाने को ना जल्दी कीजिए महिलाओं को अपनी से पहले मौक दीजिए बच्चों को न मंदिर में लेकी जाना चाहिए मंदिर में नहीं गंदगी बैलाना चाहिए जिन रोगियों पे मार पड़ रही हो बाब की भूतों के साथ शक्ति लड़ रही हो बाब की उनके लिए पर आपको छोड़ दीजे स्थान बाला जिसे बस मांदिये उनके ने कल्याँ दरखास्त अरजी पेश के अयाव कोई थो अपनी ही इच्छा से नहीं करना तुमें ब्रयों इस भाब को सबै विशेश में लगाते हैं जो हो जरूरी को पुझारी सुएं बताते हैं तू करके ध्यान सुन रे बाला जिराम चल रे मंदिर में पैर सैला करके बैठना नहीं कोई विपत्ति हो वहां पे लेकना नहीं मंदिर के गर्ब दहम नहीं जाना चाहिए चोलाव भोग सुयंना चड़ाना चाहिए भंडा राया सवा मड़िया कर नहो हवन तो महंद जी से मिलने का तुम कीजिए जगर मंदिर के कार याले से आदेश लीजिए आग्या के अनुसार ही तुम कार कीजिए ये भोग सवा मन का बाला जी को लगाते लड़ू वो हलवा पूरी से बाबा को मनाते इसमें सिलो प्रसाद और आनंद मनाओ भक्तों के साथ बाबा की जैकार लगाओ तू करके ध्यान सुन रे बाला जी राम चल रे दुनिया में एक ही तो है दरबार निराला जहां आज भी है बाला जी का तेज उजाला यहां पे करिश्मा नहीं किस जीवधारी का पंडित का ना सयानी का नहीं पुजारी का बाला जी के धरबार में जो भी है चमत का भूतों पे अपने आप ही पड़ती गदा के माद रोगी के मुख से भूत अपने आप बोलते कभी उल्ट लटक जाते कभी दोड डोलते जो करते हैं प्रयास भागने का यहां से वो एक पाओ धी नहीं रख सकते वहां से पाओं में बीडी हाथों में लग जाती हत कड़ी अध्रिश रूप से परस्ति कोड़ों की जड़ी तो करके ध्यान सुन रे बाला जी राम चल रे ये सब करिश्मा है मेरे बाला जी वीर का भूतों पे राज चलता शिरी महावीर था सब भूत प्रेत बाबा का आदेश बजाते दर बार में वे सुबह शाम पेशी लगाते इस धर पे आके नास्तिक भी होते आस्तिक दाना हो या मानम चुखाते हैं सभी मस्तिक अभिमान का भी पल में यहां मान तूटता अज्यान का यहां पे है अज्यान चूटता दैरगव प्रेत राज जी की शक्ति है अजब सरकार श्री दिवान जी की महिमा है घजब एक बार आके जिसने यहां शीश जुकाया जीवन को उसके फूल सबाबान किलाया तो पर के ध्यान सुन रे बाला जिदाम चल रे अब बाबा की इक पत्ते भी संशेप में सुनिये सुन कर के ये इतिहास हर्ष चाएगा मन पे एक संद जिनका नाव ना किसी को है पता बाला जिम को सब्न में रही वे ये बता बो महापुरुष चल दे उठ करके सुन में जाप मुझे चलते चलते गोर भी हडवन में देखा के एक ओर से आती है रोशनी हाथी व घोड़ों पे सजीजे ना ये है घनी उसकोज निमा बागी करी तीन पर क्रमां सब्द खड़े देखते रहे वो महात्मां फिर बहद जिवा पस चले आए थे अपने घर फिर सब्द देखते रहे थे उनको रात भर तू करके ध्यान सुन रे बाला जिदाम चल रे सपने में उनको एक ही आवाज आ रही रह रह के एक बात ही उनको सता रही गोठो मेरी सेवा का भार गहड कुम करो ना देल अब लगाओ ना तो मुझ से उंदरो गोसाई जी को इस तरह दरशन दिखा दी हनुमान जी ने भेद पूजा के सिखा दी बैभव विशाल देखते ही आप खुल गए इस भाती सपन में ही सारी रात धल गए दूजे जिवस गुसाई जी पहुचे थे उस जगह बालाजी ने बताया था सपने में जिस जगह फिर लोग आस पास के उन्होंने बुलाए सपना बता के बालाजी के दरश कराए तो करके ध्यान सुन रे बालाजी राम चल रे तो करके ध्यान सुन रे बालाजी राम चल रे इस भाति बाला जी का अवतरन हुआ यहाँ अब मेला सा लगता है घोर भी हड़ था जहाँ फिर सरगिय गडिश पुरी जी यहाँ आए मिलकर के सबने उनको यहाँ महत बनाए फिर श्री किशोर जी पुरी ने बार सभाला चारों तरफ ही हो गया बाबा का हुजाला अब यह उन्ही पे बाबा किसे राका भार है प्राणू से भी ज्यादा उन्हे बाबा से प्यार है अनुराद बाला जी के चर्णों में सदाइन का दिस्वाठ सेवा करते नहीं लोग है गनका सब यात्रियों को पुत्रभाव से ये मानते श्री महंत जी लपोध की भाशा को जानते तू पर के ध्यान सुन रे बाला जी राम चल रे करते हैं बाला जी के प्यारी रूप कवरनन भव विशाल रूत में है अंजनी दंदन सोनी का सिर पे मुगुट तन पे राल लंगोटा भक्तों की रक्षा एतुनी हाथ में सोटा एक हाथ में है शक्ति शेरे राम नाम की रिदय में मूरती बसी है सीता राम की सिंदूर चोला अंग में बाबा के विराजे सोनी का छत्र बाला जी के शीश पे साजे काढ़े पे मूझ का जने उ कानु में कुंडल वर्णन में आन पाएगा महावेर जी का बल हनुपम है रूप के सरिसुत हनुमान का भंडार है बजरंग जिबल और ग्यानका तो करके ध्यान सुन रे बाला जी राम चल रे हमने किया बाला जी की यात्र वर्णन किस खाति पहुचा जाए और कैसे भुपूचन बजरंग के सिरे पत्रन ना के प्यारे है काम ना ये पूण करे काज तुम्हारे किस धाम का आनंद स्वर्ग के समान है महिमान कही जा सके ऐसी बहान है ऐसे पवित्र दिफ्य धाम को न भूलिये जिसने बुलंदियों के आसमान चूलिये हम करते हैं प्रणाम इस पवित्र दाम को प्रिदैने बसा करके श्री बाला जिनाम को भक्तों से जो भी धुटी हुई शमा कीजिए एक बार आके दर्श रूपियमी कीजिए तो गर के ध्यान सुन रे बाला जिनाम चल रे तो गर के ध्यान सुन रे बाला जिनाम चल रे तो गर के ध्यान सुन रे बाला जिनाम चल रे ओम एक श्रुटी है ओम सभी मंत्रों का सार है ओम मंगलं ओम कार मंगलं ओम मंगलं सार थार मंगलं ओम मंगलं सार थार मंगलं सार थार मंगलं ओम मंगलं ओम ओडियो वीडियो के वल अमने से उस्थी ओडियो वीडियो केवल अमने से उस्थी दुनिया में एक ही तो है दरवार निराला जहां आज भी है बाला जी का तेज उजाला यहां पे करिश्मा नहीं किसी जीव धारी का पंडित का ना सयानी का ना ही पुजारी का बाला जी की दरवार में जो भी है चमत का भूतों पे अपने आप जी पड़ती गदा के माँ रोगी के मुख से भूत अपने आप बोलते कभी उल्ट लटक जाते कभी तोड डोलते जो करते हैं प्रयास भागने का यहां से वो एक पाओं भी नहीं रख सकते वहां से पाओं में बेडी हाथ में लग जाती हत कड़ी आद्रिश रूप से परस्ति कोड़ों की जड़ी तो पर के ध्यान सुन रे बाला जी दाम चल रे ये सब करिश्मा है मेरे बाला जी वीर का भूतों पे राज चलता शिरी महावीर का सब भूत प्रेत बाबा का आदेश बजाते दर बार में वे सुबह शाम पेशी लगाते इस दर पे आंके नास तिक भी होते आस तिक दाला हो या मानव चुकाते हैं सभी मस्तिक अभिमान का भी पल में यहां मान तूटता अज्यान का यहां पे है अज्यान छुटता दैरग्म प्रेत राज जी की शक्ति है अजबू सरकार श्री दिवान जी की वहिमा है घजबू एक बार आके जिसने यहां शीश चुकाया जीवन को उसके फूलो सा बाबान किलाया तो पर के ध्यान सुन रे बाला जिराम चल रे अब बाबा की उत्पत्ते भी संशेप में सुनिये सुन करके ये इतिहास हर्ष चाएगा मन पे एक संथ जिनका नाबना किसी को है बता बाला जिराम को सपन में रही है ये बता वो महापुरश चल दे उठ करके सपन में जाका मुझे चलते चलते गोर भी हडवन में देखा के एक ओर से आती है रोशनी हाँ पीव घोड़ों पे सजीजे ना ये है घनी उसकोज ने बाबा की करी तीन पर क्रमा सप्त खड़े देखते रहे वो महात्मा फिर पहद जीवा पस चल आए थे अपने घर फिर सप्त देखते रहे थे उनको रात भर तो करके ध्यान सुन रे बाला जिदाम चल रे सपने में उनको एक ही आवाज आ रही रह रह के एक बात ही उनको ससा रही फुठो मेरी सेवा का भार गहड कुम करो ना देल अब लगाओ ना तो मुझ से यूंदरो गोसाई जी को इस तरह दरशन दिखा दी हनुमान जी ने भेद पूजा के सिखा दी वै भव विशाल देखते ही आख खुल गई इस खाती सब्द में ही सारी रात धल गई दूजे दिवस गोसाई जी पहुचे थे उस जगह बालाजी ने बताया था सफने भी जिस जगह फिर लोग आस पास के उर्भों ने बुलाए सफना बता के बालाजी के दरश कराए तू करके ध्यान सुन रे बालाजी नाम चल रे इस भाति बालाजी का अवतरन हुआ यहां अब मेला सा लगता है घोर भी हड़ था जहां फिर सर्गिय गडेश पुरी जी यहां आये मिल करके सबने उनको यहां हाहत बनाए फिर श्री किशोर जी पुरी ने बार सभाला चारों तरफ ही हो गया बाबा का उजाला अग्की उन्ही पे बाबा किसे बाका भार है प्राणू से भी ज्यादा उन्ही बाबा से प्यार है अनुराग बाला जी के चरणों में सदाइन का दिस्वात सेवा करते नहीं लोग है गनका सब यात्रियों को पुत्र भाब से ये मानते श्री महंत जी लपोध की भाशा को जानते तू करके ध्यान सुन रे बाला जी राम चल रे कू करके ध्यान सुन रे बाला जी राम चल रे करते है बाला जी के प्यारी रूत का वरनन भवविशाल रूत में है अंजनी दंदन सोनी का सिर्पे मुगुट तन पे राल लंगोटा भक्तों की रक्षा ही तुनी ये हाथ में सोटा इक हाथ में है शक्ति शिरी राम नाम की रिदय में मूरती बसी है सीता राम की सिंदूर चोला अंग में बाबा के विराजे सोनी का छत्र बाला जी के शीश पे साजे कांधे पे मुझ का जने उकानु में कुंडल वरणन में आन पाएगा महवेर जी का बल अनुपम है रूप के सरिसुत हनुमान का मढडार है बजरंग जिबल और ज्यान का तू करके ध्यान सुन रे बाला जी राम चल रे हमने किया बाला जी की यात्र वरणन किस फाति पहुचा जाए और कैसे भुपूचन बजरंग के सिरे पत्रण ना के प्यारे है काम ना ये पूण करे काज तुम्हारे किस धाम का आनन्द स्वर्ग के समान है महिमान कही चास के ऐसी बहान है ऐसे पवित्र दिफ्य धाम को न भूलिये जिसने बुलन्दियों के आसमान चूलिये हम करते हैं प्रणाम इस पवित्र धाम को रिदय में बसा करके शिवाला जिनाम को भक्तों से जो भी ठुटी हुई शमा कीजिये इक बार आके घर्श रूपियमी कीजिये तू पर के ध्यान सुन रे बाला जिनाम चल रे उपर के ध्यान सुन रे बाला जिनाम चल रे